नमस्कार दोस्तों, tricky guru amitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं current affair के, के कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि दिसंबर 2019 और जनवरी 2020 में घटित हुए थे और वो परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो इसमें पहला प्रश्न, दिसंबर 2019 में किस राज्य सरकार या केंद्र शासित प्रदेश ने मुख्यमंत्री आवास योजना शुरू की? प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं, यहाँ पे पूछा जा रहा है मुख्यमंत्री आवास योजना। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, दिल्ली, यानी अरविंद केजरीवाल से संबंधित ये प्रश्न है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा। नीति आयोग 30 दिसंबर 2019 को जारी किए गए सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2019 में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा है? तो सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा है? तो आप विकल्प जल्दी जल्दी देख लीजिए, ये रिवीजन क्लास है। तो ये इसमें आंसर हमारा हो जाएगा ए, केरल। ज़्यादातर मामले में केरल को टिक किया जाता है, लिंगानुपात का मामला हो या कोई ऐसा ही मामला हो, तो हमारा आंसर हो जाता है ए, केरल। हाल ही में किसने भारत के पहले chief of defence staff CDS का पदभार ग्रहण किया? आप सबको पता होगा, विकल्प देख लीजिए और हमारा आंसर है ए, बिपिन रावत। उच्च अध्ययन के लिए छात्रों की मदद करने के लिए किस राज्य सरकार ने अभिनंदन योजना, यहाँ पे आपको याद करना है, अभिनंदन योजना की शुरुआत की। अभिनंदन के साथ कुछ असमान बातें हुई थी, असम आपका आंसर होगा, आंसर हो जाएगा सी। अभिनंदन के साथ कुछ असमान बातें हुई थी, असम। दिसंबर 2019 में आयोजित लोसर, लोसर किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो लोसर विकल्प आप देख लीजिए, प्रसिद्ध त्यौहार है एक नवीन राज्य लद्दाख का, आंसर हो जाएगा सी। महात्मा ज्योतिराव फूले किसान ऋण माफी योजना और गरीबों के लिए शिव भोज, शिव भोज नामक सब्सिडी वाला भोजन कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? तो शिव, शिव से आप समझ लीजिएगा शिवसेना, शिवसेना कहाँ सक्रिय है? तो महाराष्ट्र। शिवसैनिक कहाँ है? महाराष्ट्र। आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश में पहले आभासी पुलिस स्टेशन की स्थापना किस विश्वविद्यालय में की गई? तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश है, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय, विकल्प हो जाएगा ए। 7 दिसंबर 2019 को भारत में पहला पशु किसान क्रेडिट कार्ड का वितरित किया गया, कहाँ पर? तो इसमें विकल्प देख लीजिए और हमारा आंसर हो जाएगा ए, भिवानी। अगला प्रश्न है, 5 दिसंबर 2019 को किस राज्य में वन विभाग के एंटी डिप्रेशन स्क्वाड की शुरुआत की गई? एंटी डिप्रेशन स्क्वाड की शुरुआत की गई। तो आप ट्रिक में बताते चल रहा हूं, डिप्रेशन, तो डिप्रेशन में कुछ असमान बातें घटित होती हैं जो नहीं होना चाहिए। असमान यानी असम, इसका नया नाम असोम है।
हाल ही में जारी इंडिया करप्शन सर्वे 2019 की रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य ने सबसे भ्रष्ट राज्यों की सूची में प्रथम स्थान हासिल किया? तो सबसे भ्रष्ट राज्य अगर पूछा जाए तो हमारा आंसर बिहार नहीं होगा, बल्कि राजस्थान हमारा आंसर होगा। दूसरे नंबर पर बिहार है और तीसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है। खंड शिक्षा अधिकारी वाले खासतौर से याद रखेंगे, भ्रष्ट राज्यों की सूची में उत्तर प्रदेश का तीसरा स्थान है, राजस्थान पहले स्थान पर, आंसर हो जाएगा बी। राष्ट्रीय सिख खेल 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो सिख खेल यानी सिखों की संस्थाओं के द्वारा आयोजित प्रायोजित खेल, तो आपको चंडीगढ़ भटिंडा टिक नहीं करना, बल्कि नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। आंसर हो जाएगा बी। संविधान 126वां संविधान संशोधन विधेयक 2019 का संबंध किससे है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प ए, अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के आरक्षण से। अगला प्रश्न, हाल ही में राष्ट्रीय गंगा परिषद गंगा की पहली बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो इन सभी जगहों पे गंगा बहती हैं, लेकिन हमारा आंसर हो जाएगा कानपुर। ट्रिक है कि गंगा को मरते हुए व्यक्ति के मुंह में डाला जाता है, लेकिन किसी को किसी के कान में गलती से डाल दिया जाए तो आप याद रखिए कान से कानपुर, गंगा परिषद की बैठक कानपुर। आंसर हो गया ये। इसमें डायरेक्ट आंसर ही दिख रहा है। खैर, एम वेंकैया नायडू दिव्यांग व्यक्तियों के पुनर्वास के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार निम्नलिखित में से किस राज्य को प्रदान किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा सी, उत्तर प्रदेश। आपको याद रखना ये कि दिव्यांग व्यक्तियों के लिए पुनर् पुनर्वास राष्ट्रीय पुरस्कार उत्तर प्रदेश को मिला है। तीन दिसंबर 2019 को ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने मोबाइल ऐप मधु का शुभारंभ किया। यह ऐप किस हेतु शुरू किया गया? तो विकल्प आप देख लीजिए, और प्रश्न और उत्तर दोनों तरफ से आपको याद करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है प्रश्न ही उत्तर हो जाए और उत्तर से ही प्रश्न बन जाए। तो मधु ऐप का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो ये भी याद रखिएगा उड़ीसा में किया गया। और ये आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों को ई लर्निंग सुविधा प्रदान करने के लिए। या ये भी पूछ सकता है कि विद्यार्थियों को ई लर्निंग सुविधा किस ऐप से दिया जाता है, तो आपको मधु ऐप भी प्रश्न से उत्तर याद रखना चाहिए। आंसर हो जाएगा ये। किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र को प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के क्रियान्वयन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हेतु राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया? तो जो ही आएगा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किस क्षेत्र में, तो ग्राम सड़क, गांव वाले सड़क में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किसका, तो जम्मू और कश्मीर का। 6 दिसंबर 2019 को शून्यकाल के दौरान किस भाषा राज्यसभा में पहली बार बोली गई? कौन सी भाषा राज्यसभा में पहली बार बोली गई?
पहली बार बोली गई राज्यसभा में। कौन सी भाषा? तो संथाली। याद करने का ट्रिक है, सिंथाल साबुन से पहली बार कोई नहा रहा है तो सोचिएगा सिंथाल साबुन तो हो सकता है याद आ जाए पहली बार। आंसर हो गया सी। आठ दिसंबर 2019 को मानव पुस्तकालय, यानी इसमें पुस्तक नहीं थे बल्कि मानव ही थे ज्ञान के रूप में। मानव पुस्तक का आयोजन कहाँ किया गया? तो मानव पुस्तक का आयोजन किया गया बी मैसूर में, यानी मानवों ने कहा मैं ही खुद सूरवीर हूँ, जानकारी देने के लिए। आठ दिसंबर 2019 को राष्ट्रीय रामनाथ को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ओडिशा में पाइका विद्रोह की स्मृति में पाइका विद्रोह स्मारक की आधारशिला रखी। पाइका विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए 1817 ईस्वी में। पाइका विद्रोह और उड़ीसा, ये दो बातें याद रखिएगा। भारतीय रेलवे द्वारा शुरू की गई नई पर्यटन रेल ट्रेन हिम दर्शन एक्सप्रेस किन दो राज्यों के बीच चली गई, चलाई गई? तो इसका नाम ही है हिम, हिम दर्शन, यानी कि बर्फ का दर्शन। तो बर्फ का दर्शन और नाम है हिम, तो हिम में ह ह रहेगा, याद रखिएगा। ह नाम में भी ह और ही छुपा रहेगा, यानी नाम भी है हिम और छुपा भी रहेगा ह ही, यानी ह से ही तक, यानी ह से हरियाणा, ही से हिमाचल प्रदेश तक। दिसंबर 2019 में संपन्न महात्मा गांधी की 150वीं जन्म जयंती स्मरणोत्सव हेतु राष्ट्रीय समिति की दूसरी बैठक की अध्यक्षता निम्न में से किसके द्वारा की गई? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, राष्ट्रपति। लेकिन आपको यह भी याद रखना चाहिए कि प्रश्न में भी, प्रश्न से भी प्रश्न बन सकता है। इसमें पूछ सकता है अभी हाल ही में किस व्यक्ति की 150वीं जयंती मनाया गया, तो महात्मा गांधी याद रखी गई। या महात्मा गांधी की कौन सी जयंती मनाई गई, एक सौ पचासवीं, एक सौ बावनवीं, तो एक सौ पचासवीं, या किसी तरह से भी प्रश्न भी उत्तर, उत्तर से भी प्रश्न बन सकते हैं, इसलिए आप याद किया करिए दोनों तरफ से। दिसंबर 2019 में निम्न में से किस देश द्वारा भारतीय औषध कोष को मान्यता प्रदान की गई, यानी कि औषधि यानी दवाई वाला संबंधित प्रश्न आएगा तो आपको अफगानिस्तान को टिक करना, आंसर हो जाएगा डी। छत्तीसवें अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस का आयोजन 2020 में निम्न में से किस देश में किया गया? तो भूवैज्ञानिक कांग्रेस, कांग्रेस का आयोजन भी कई प्रकार से होता है, वैज्ञानिक कांग्रेस, भूवैज्ञानिक कांग्रेस, तो कई हैं। तो आप यहाँ पे भूवैज्ञानिक यानी कि जमीन वाला, भूमि वाला, भूमि वाला प्रश्न आएगा, भूमि वाला कांग्रेस वाला आयोजन कहाँ हुआ था? तो भूमि, सबसे पवित्र भूमि किस देश की है? तो सबसे पवित्र भूमि भारत की है। तो आप याद रखिएगा, भूवैज्ञानिक कांग्रेस पूछेगा तो आपको डी यानी कि भारत को टिक करना है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लिखित पुस्तक, सबसे बहुत चर्चित पुस्तक है एग्जाम बैरियर्स का ब्रेल संस्करण किस तारीख को जारी किया गया? तो हो सकता है डेट पूछे या ना पूछे, लेकिन इतना याद रखिएगा कि एग्जाम बैरियर्स जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखा गया है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लिखा गया, ये आप याद रखिएगा। और ब्रेल जो अंधे व्यक्तियों द्वारा पढ़ी जाने वाली लिपि है उसमें लिखा गया ताकि अंधे व्यक्ति भी इस पुस्तक को पढ़ सकें। तो याद रखिएगा, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ए। हाल ही में देश भर में चलाया गया ऑपरेशन क्लीन आर्ट का संबंध निम्नलिखित में से किस वन्य जीव के संरक्षण से है? यानी ऑपरेशन क्लीन आर्ट, क्लीन और आर्ट असली शब्द है, तो इसमें आंसर है बी नेवला। नेवले के बाल से ब्रश बनाए जाते थे, एक फैक्ट्री पे छापा डाल के इसे पकड़ा भी गया। तो ब्रश जो होते हैं वो नेवले के बाल से बनाए जाते थे, इसलिए शायद इसका नाम है क्लीन आर्ट। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना के परिचालनात्मक दिशा निर्देश जारी किए? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा A, Jal Jeevan mission. National broadband mission के तहत किस वर्ष तक भारत के सभी गांवों में ब्रॉडबैंड पहुंच प्राप्त होगी? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए 2022। बस दो, दो साल में ही पूरा होने वाला है, 2020 चल रहा है, 21 और 22, दो साल में लक्ष्य पूरा हो जाएगा। हाल ही में राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा कॉलेज के नए परिसर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए नागपुर। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में निम्नलिखित में से किस देश के धार्मिक अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता प्रदान किए जाने का प्रावधान है? तो याद रखिएगा, बहुत विवादित ये चल रहा है। तो भारत के अधिकांश पड़ोसी इसमें शामिल है, बांग्लादेश सटा हुआ पड़ोसी, अफगानिस्तान सटा हुआ पड़ोसी और पाकिस्तान सटा हुआ पड़ोसी। ये बाकी अफगानिस्तान तो पाकिस्तान से सटा हुआ है, लेकिन फिर भी यानी इन तीनों देशों से लोगों को नागरिकता देने की बात चल रही है, बात हुई है। केंद्र सरकार द्वारा देश में शासन की स्थिति को दर्शाने के लिए सुशासन दिवस पर सुशासन सूचकांक जारी किया गया। सुशासन दिवस निम्नलिखित में से किस राजनीतिक के जन्म दिवस पर मनाया जाता है? ये जो ही आएगा सुशासन यानी अच्छा शासन, तो अच्छा शासन किसका एक बार पढ़ लेंगे तो याद रहेगा, स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का। अगला प्रश्न है, 6 दिसंबर 2019 को भारत सरकार ने देश भर के 10 सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले पुलिस थानों की सूची जारी की। इसमें शीर्ष पर कौन सा पुलिस स्टेशन है? कुल मिला के सबसे अच्छा पुलिस थाना पूछा जा रहा है कि कौन सा है, बस निचोड़ आप समझा करिए। सबसे अच्छा पुलिस थाना कौन सा है? एबरडीन, जो कि है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। आंसर हो जाएगा ये। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कब नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को मंजूरी प्रदान की? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका डेटा आप याद रखिएगा। आंसर हो जाएगा सी 12 दिसंबर 2019, 12 दिसंबर याद रखिएगा।
बारह दिसंबर 2019। किस स्थान पर दूसरा startup India global venture capital summit 2019 का आयोजन किया गया? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, गोवा। स्टार्टअप वाला प्रश्न आएगा तो आपको गोवा को टिक करना है। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।